नमस्कार बहुत सबागत आपको special report में मैं हूँ आपके साथ रुती शर्वासतो सबसे पहले special report में बाथ इस्राइल पर हमले की क्योंकि इस्राइल पर ऐसा हमला हुआ है जो 7 अक्टूबर के बाद नहीं हुआ था हिजबुला ने इस्राइल के दूसरे सबसे बड़े शहर पर सौर राकट दागे हैलत की बात तो ये है कि इस्राइल का आरें डोन इन राकेट्स को रोकने में फेल साबित हुआ और फिर जमीन पर जो तबाही मची उसे देख कर नतनियाहू भी हैरान रह गए देखे रपोर्ट इस्राइल में ये काला रविवार है साथ अक्तूबर 2023 के बाद इस्राइल पर सबसे बड़ा हमला हुआ है मिजाइल अटाक हुआ है रॉकेट अटाक हुआ है ऐसे वीडियो इस्राइल में वाइरल हो रहे हैं जिन पर हिजबुल्ला की च्छाप लगी हुई है एक साथ इतने हमलों को देखकर नेतन याहू और उनके वार क्याबिनेट में खलबली मच गई है क्योंकि हिजबुल्ला ने इस्राइल को उस शेहर पर हमला किया है जो आबादी के लिहास से तलवीव के बाद इस्राइल का दूसरा सबसे बड़ा शेहर है ये है हाइफा हाइफा यानी इस्राइल की सबसे बड़ी बंदर्लकाः हाइफा मतलब इसराइल का सबसे बड़ो अध्यों की गिलाता हाइफा मतलब डिफेंस इंडस्ट्री हाइफा मतलब इसराइल की अर्थ्रवस्ता की रीड क्या हाइफा पर हुआ हमला हिस्बुला का पेजर बम वाले अटैक का बदला है क्या हाइफा को हिलाकर इसराइल को हिस्बुला ने सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है इस्भुला ने इसराइल को उस अटने को टार्गेट बनाने का दावा किया है जहां से фाइटर जेट उलकर लिबनान पर बंबारी कर रहे हैं इस्भुला ने अपना बड़ा टार्गेट इसराइल रमात डेविड एर बेस को बनाया है यह एर बेस हाइफा से करीब 20 किलो मीटर दक्षिनपूर में है मैप पर देखिए यहाँ पर हाइफा है और यहाँ पर है इसराइल का बहुत ही खास और सीक्रेट रमात एर बेस यह दोनों जगा लिबनान बॉर्डर से 70 से 80 किलो मीटर के दायरे में है रमात एर बेस पर इसराइल एर फोर्स के एफ-16 फाइटर जेट की 3 स्कौर्डरन तैनात है यानि 50 से ज्यादा एफ-16 इसी एर बेस पर तैनात है रमात एर बेस पर इसराइल की 2 ड्रोन स्कौर्डरन भी है जिनके मदद से दक्षिनी लिबनान में बंबारी की जाती है इसे अरवेस और आसपास के इलाके में हिजबुल्ला ने सौ से ज्यादा रॉकेट दागे है कुछ रॉकेट हाइपा में करियाद वाइलिक इलाके में भी गिरे यहाँ पर लगी आग से आप अंदाजा लगाईए कि हिजबुल्ला की फायर पावर इसराइल के लिए कितनी हानिकारक है हिजबुल्ला का दावा है कि उसने फादी वन और फादी टू रॉकेट से हमला किया है यह ऐसा रॉकेट है जिसको पहली बार इस्तिमाल किया गया है फादी वन 220 मिलिमीटर वाले कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 80 किलोमीटर है जबकि फादी टू 302 मिलिमीटर कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 105 किलोमीटर बताई जा रही है फादी रॉकेट सीरिया के M302 रॉकेट की नकल बताय जा रहा है लेकिन ये बात सच है कि हमास के 7 अक्तूबर वाले हमले के बाद से ये हिजबुल्ला का सबसे बड़ा हमला है इस अटाक में इसराइल का कितना नुक्षान हुआ है इस पर नेतन याहू अभी खामोश है लेकिन तस्वीरे बता रही है कि हिजबुल्ला का हमला कितना खतरनाक था क्या हिजबुल्ला ने हाइफा पर हमला करके पेजर बंबाले अटाक का बदला ले लिया है क्या हिजबुल्ला ने हाइफा को हिला कर इसराइल को सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है इस वक्त इसराइल में जैसे धारा 144 लागू है बाहर यानी सडक और बाजार में 10 लोगों के एक जगा एकटे होने पर पाबंदी लगी है जबकि घरों या किसी बिल्डिंग के अंदर 100 लोगों को एक जगा होने पर मना किया गया है हिजबुल्ला के हमलों के बाद उत्तर इसराइल में बहुत ज़्यादा खौफ है गोलान की पहाड़ियों पर स्कूल बंद कर दिये गए है गलीली, हाइफा और बेतशीन इलाकों में स्कूल बंद करने का ओर्डर है जोलाई दोहजार चौबिस में इस ड्रों वीडियो को रिलीज करके हिजबुल्ला ने इसराइल को चौका दिया था तब हिजबुल्ला ने दावा किया था कि इसराइल के इंचिन जिलाके और उसके बड़े ठिकानों की तफसील उसके पास पहुँच चुकी है हिजबुल्ला ने इसराइल को डराने वाला वीडियो रिलेस किया तो नेतन याहू की सरकार के हाथ पाउं फूल गए नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसराइल के ऊपर उड़ रहा है दस मिनट की इस फुटेज में ड्रोन इसराइल के कई शहरों पर उड़ा है 18 जून 2024 को हिजबुल्ला का जो ड्रोन इसराइल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तस्वीर खीच कर वापिस लेबनान ले गया इसराइल उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया ये ड्रोन उत्री इसराइल के किरियाच शमोना, नहरिया, सपथ, कारमील, अफूला शहरों से लेकर इसराइल के हाइफा पोर्ट तक उड़ता हुआ दिखाया गया अब इसी ड्रोन पुटेज का इस्तिमाल करके हिस्बुल्ला ने इसराइल को काला रविवार वाला तोहफा दिया है या आग बता रही है कि हिस्बुल्ला ने जो वार्निंग दी थी वो वाकई बहुत खतरनाक थी दस मिनट के वीडियो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिल्माया है जिसे देख कर नेतन याहू को मुसाद समयत इसराइली सेना के हर कमांडर की मीटिंग बुलानी पड़ी हिस्बुल्ला के ड्रोन से हाइफा का पोर्ड भी रिकॉर्ड किया गया था इस वीडियो में इसराइली हत्यारों की कमपनी रफाइल का कॉम्पलिक्स भी फिल्माया गया था मिसाल के गुदाम एर डिफेंस सिस्टम पंडुबी कमांड सेंटर से लेकर कैई अड़े रिकॉर्ड किये गए इस वक्त इसराइल लिबनान बॉर्डर के करीब कैई लाके खाली हो चुके हैं लिबनान के बॉर्डर के आसपास 60 किलो मीटर के दायरे में 30,000 की आबादी अपना घर छोड़ कर जा चुकी है लेकिन दहशत इसराइल में भी है उसके किरियाच शमोना जैसे शहर खाली पड़े है एक लाक से ज्यादा लोग डक्षन इसराइल की तरफ कूछ कर चुके है हाइफा जैसे शहर में भी डर पसरा हुआ है अब हाइफा और आसपास हुए रॉकेट अटैक ने युद्ध का ताफमान बढ़ा दिया है इसराइल और हिजबुल्ला का अगोशित युद्ध अब घजा पर बंबारी जैसा खतरनाक होता जा रहा है बारवे महीने में इसराइल पर रॉकेट बाजी और लिबनान पर बॉम्बिंग से हालात ऐसे हैं कि शायद कोई दिन गुजरता हो दोनों में इसे एक पक्ष हमला नहीं करता है इसराइल और हिजबुल्ला के अगोशित युद्ध में अब तक इसराइल के 26 नागरिक और 22 सैनिक हिजबुल्ला के हमलों में मारे गए हैं जबकि नसरल्ला के 502 लडाके अब तक मारे जा चुके हैं ये लिबनान के मिलिशिया को बड़ा जटका है इसलिए नसरल्ला और हिजबुल्ला धूनों आग बबुला है पेजर बम वाले सीरियल बलास्ट के बाद हिजबुल्ला बड़ा बतला लेना चाहता है लेबनान और इसराइल के बीच ताजा हमलों के बाद युद्ध पक्का माना जा रहा है क्योंकि हिजबुल्ला के टारगेट पर अब इसराइल के ऐसे ऐसे मिलिटरी बेस हैं जिसकी नेतन याहू को उम्मीद भी नहीं थी